किसान भाइयों, फसल पर दो प्रकार की समस्याएं विशेषकर होती हैं, एक होती है फंगस संबंधी और एक होती है कीट संबंधी। तो गर्मियों के मौसम में सबसे बड़ी समस्या आती है वो कीट संबंधी आती है और बरसात के मौसम में सबसे बड़ी समस्या आती है वो आती है फंगस की, खासकर टमाटर फसल की मैं आज बात कर रहा हूँ। तो कीट पतंगे गर्मियों के दिनों में इसलिए ज़्यादा अटैक करते हैं क्योंकि हमारे जो खेत होता है, हमारा जो फार्म होता है, वहाँ पर हरियाली तो होती है, मगर हमारे जो आसपास का वातावरण होता है वहाँ पर हरियाली नहीं हो पाती। वहाँ पर सूखापन होता है क्योंकि फसल अभी कट चुकी है गेहूं की और अन्य फसल चना वगैरह जो भी लगी हुई थी वो सारी फसल कट चुकी है और वहाँ पर पूरा ड्राई एरिया है, सूखापन है वहाँ पर। तो जो जितने कीट पतंगे हैं वो अपने जीवन यापन के लिए क्या करते हैं कि जहाँ पर हरियाली होती है, जिस जगह पर हरियाली होती है वहीं पर सारे अटैक करते हैं। तो अभी के मौसम में दोस्तों टमाटर पर यही समस्या सबसे बड़ी है कि Tuta Absoluta के जितने भी कीट पतंगे हैं वो सारे टमाटर की फसल पर या हमारे जो सब्जी वर्ग की खेती जो लोग किसान करते हैं वहीं पर अटैक ज़्यादा कर रहे हैं। होते तो वो हमेशा है, मगर अभी के समय वो हमें ज़्यादा दिखते हैं। ज़्यादा इसलिए दिखते हैं क्योंकि आस उनको रहने के लिए, उनके जीवन यापन के लिए उनको जगह नहीं मिल पाती, हरियाली नहीं मिल पाती, इसलिए वो हमारी फसल पर ज़्यादा अटैक करते हैं। बरसात के मौसम पर वो अन्य फसलों पर भी अटैक करते हैं, इसलिए उनकी जो संख्या है वो कम होती है और उनको कंट्रोल करना भी आसान होता है। आज वीडियो में हम पांच पॉइंटों के आधार पर चर्चा करेंगे। पहले पॉइंट हम चर्चा करेंगे उनकी पहचान कि हम उनको पहचाने कैसे। दूसरा होगा कि वो किन किन फसलों पर अटैक करते हैं, और तीसरा पॉइंट होगा हमारा कि उनका जीवन चक्र क्या होता है, और चौथा पॉइंट होगा रासायनिक नियंत्रण, और पांचवा होगा हमारा आखिरी जो पॉइंट होगा वो हमारा होगा जैविक नियंत्रण, उनका कैसे किया जाता है। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो के अंत में आपको मैं बताऊंगा दो प्रकार के कॉम्बिनेशन जिनका इस्तेमाल आप अपनी फसल पर यदि करते हैं तो आप रासायनिक रूप से उनका निपटारा कर सकते हैं, उनका निदान कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agrojivan बातें किसान की। और दोस्तों यदि हमारा प्रयास, हमारी मेहनत आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि जो भी वीडियो हम डालते हैं, जो भी जानकारियाँ खेती संबंधी हम चैनल पर डालते हैं तो उसकी जो जानकारी है वो आपको नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए और आप उसको देख पाएँ और उसका फ़ायदा ले सके अपने खेती पर। दोस्तों वीडियो बनाने पर काफ़ी मेहनत लगती है, हम अपना बिजी समय निकाल कर आपके लिए वीडियो बनाते हैं तो एक लाइक तो बनता है। दोस्तों इस चैनल पर आपको सटीक जानकारी मिलेगी क्योंकि मैं एक खुद फार्मर हूँ, मैं खुद सब्जी की खेती अपनी दस एकड़ के फार्म पर करता हूँ और अन्य क्रॉप भी करता हूँ, जैसे मक्का है, गेहूँ है, धान है, मैं इन फसलों को भी लगाता हूँ और साथ में सब्जी की खेती भी करता हूँ। तो इस चैनल पर आपको जो भी जानकारी मिलेगी वो जानकारी सटीक मिलेगी, जो मैंने अपने फार्म पर अनुभव कर चुका हूँ, जिन दवाइयों का इस्तेमाल मैंने कर चुका हूँ, जिन तकनीक का इस्तेमाल मैंने अपने फार्म पर कर चुका हूँ, मैं वही तकनीक आपको बताऊंगा, वही टेक्निकल आपको बताऊंगा, वही दवाई आपको बताऊंगा। तो इस चैनल पर कोई सुनी सुनाई बातें आपको नहीं मिलेंगी, इस चैनल पर वही बातें मिलेंगी जो हमने अनुभव कर चुका है। और मैं पिछले आठ सालों से सब्जी की खेती कर रहा हूँ, तो जो भी अनुभव है मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और जो हमारा यही प्रयास है दोस्तों कि हम जो हमारे नए किसान भाई हैं जो सब्जी की खेती में आना चाह रहे हैं उनको कोई परेशानी ना हो और उनको सारी जानकारियाँ एक प्लेटफार्म पर मिल सके। दोस्तों जानकारी तो आपको अन्य चैनलों पर मिल पाएगी, मगर इस चैनल की एक खास बात होगी, जैसे ही मेरे फार्म में कोई समस्या या बीमारी नज़र आती है तो मैं उस बारे में वीडियो आपको बना के दूंगा, उसकी जानकारी आपको चैनल के माध्यम से दूंगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और चैनल पर बने रहें। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जो पॉइंट है हमारा उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है दोस्तों वो है पहचान। तो, तो ये जो देख रहे हैं दोस्तों आप, ये एक पत्ती है हमारी leaf miner जिसमें अटैक हो चुका है और आप देख रहे हैं ये कि ये जो है सांप की आकृति आपको देखने को मिल रही है। दूसरा जो अभी जो समस्या हमें नज़र आ रही है वो ये है, मैं आपको बता दूं कि आपको कोई लक्षण सांप आपको नहीं दिख रहा है इसमें, सीधा ये पत्तियां पूरी पूरी जो है जलेनुमा, यानी जैसे हमारे लेट ब्लाइट के लक्षण होते हैं ना, वैसे ही ये देखने में आ रही है। ये उसका जो है leaf miner का मल दिख रहा है आपको, ठीक है। तो और इसकी जो दूसरी स्टेज है वो है इल्ली। तो इल्ली क्या करती है कि हमारे फलों पे भी जो है अटैक करती है और आपको जो फलों का साइज है वो बिगड़ जाता है और फल आपके ख़राब हो जाते हैं। और हमने जो अपने फार्म पर ये ट्रैप लगाया हुआ था, इसको आप देख सकते हैं कि कितने इसमें फिफलियाँ जो है नज़र आ रही हैं। तो इस प्रकार की जो फिफली आपको दिखती हैं तो आप समझ लें उसको कि ये Tuta Absoluta ही है। leaf miner का ही वैज्ञानिक नाम जो है Tuta Absoluta है। तो आप इसमें कंफ्यूज ना हो कि हमारा leaf miner अलग है और Tuta Absoluta अलग है। हाँ, थोड़े से इसके चेंजेस, जैसे कोरोना वायरस के अलग अलग वेरिएशन आए थे ना, आपका ओमिक्रॉन है और डेल्टा वेरिएंट है, ये इसी टाइप से जो है आपका ये Tuta Absoluta भी है, जो कि अलग अलग रूप पर हमारी फसल पर आकर अटैक करता है। तो इसमें आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, जो leaf miner में दवाइयाँ चलती हैं वही। अब हम बात करें दोस्तों कि ये किन फसलों पर होता है।
तो वही इसमें भी चलता
तो फसलों में दोस्तों ये टमाटर में होता है खासकर, और बेलवर की जितनी फसलें हैं आपने तरबूज है, खरबूज है, इन पर ज़्यादा अटैक करता है। आपका खीरा हुआ, खीरे पर भी बहुत अटैक करता है ये। और बीन्स में आप बीन्स में आप देखें तो बरबटी है आपकी, सैम है, इस पर भी अटैक करता है। लेकिन ये Tuta Absoluta अभी जो आया है ये टमाटर की फसल को ज़्यादा टारगेट कर रहा है, इसलिए हमें काफ़ी समस्या जो Tuta Absoluta की होती है वो हमारे पत्तियों पर जाकर अंडे देती है।
है। समस्या देखने को
वही अंडा धीरे धीरे बड़ा होता है और लार्वा को रूप ले लेता है। जो जो लार्वा है दोस्तों वो हमारी पत्तियों के जो क्लोरोफिल है उसको पूरा खा जाते हैं, ख़त्म कर देते हैं। तो वहाँ पर आप देखते हैं कि आपको झिल्ली नुमा पत्तियाँ बसती है आपकी। फिर इसके बाद वही लार्वा नीचे गिर जाता है ज़मीन पर आपकी और वो चला जाता है आपका कोसा अवस्था में। और कोसा अवस्था में जाने के बाद फिर से वो कुछ दिनों के बाद फिर फिफलियाँ उसमें निकल जाती है और फिर से वो जीवन चक्र अपना चालू कर देता है और फिर से अंडे देता है। तो यही जो क्रम है वो सारा हमारा चलते रहता है। तो ये हुआ दोस्तों, बात कर लेते हैं हमारे रासायनिक नियंत्रण के बारे में, जो कि हमारा चौथा पॉइंट है।
अब इसका जी
तो रासायनिक नियंत्रण दोस्तों आप इस पर क्या करें कि जो हम पहले से जो टेक्निकल इस्तेमाल कर रहे हैं वही टेक्निकल इस्तेमाल करना हमें, मगर हमें इस बार ध्यान ये रखना है कि हमें ऐसी दवाइयों का प्रयोग करना है जिनकी जो गंध है वो ज़्यादा हो। और जो गैस बनाने वाली हमारी दवाइयाँ हैं, यानी कि आप देखते हैं कि हम कोई दवाई का स्प्रे करते हैं तो पूरे जो एरिया होता है हमारा वो उसमें उसकी गंध जो है पूरा एरिया उसमें कवर हो जाता है। तो, तो ये जो गंध है दोस्तों, इसके कारण आपकी जो Tuta Absoluta है, जो फिपली है उसकी, वो अपनी फसल को छोड़कर दूर भागेगी, क्योंकि इनकी संख्या ज़्यादा है, इसलिए इनको मारना अचानक से बहुत कठिन काम है, इसलिए आपको इनको सबसे पहले तो भगाना पड़ेगा, धीरे धीरे इनको मारना पड़ेगा या समाप्त करना पड़ेगा। तो सबसे पहली बात तो जो भी टेक्निकल आप इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें आप उनकी गंध जो है ज़्यादा होनी चाहिए। तो इसमें जो टेक्निकल है वो है जैसे आप एसीफिट का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें प्रोफेनोसाइपर का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप क्लोरो का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितनी गंध वाली चीज़ें हैं इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। वहीं आप देखते हैं नीम ऑयल वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी जिनकी भी महक ज़्यादा हो आपको उनका इस्तेमाल करना है रासायनिक नियंत्रण में। दूसरा ये कि आपको जो लार्वा स्टेज है उसको कंट्रोल करने के लिए आपको नीम ऑयल बहुत बेहतर है। तीसरा ये कि आपको जब आपको एग हो तो एग को समाप्त करने के लिए जैसे इमामेक्टिन वगैरह है और प्रोफेनो है, इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, क्लोरो का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनसे कि जो है आपका leaf miner के जो एग है वो समाप्त हों। फिपलियों के लिए आप जैसे एक तारा है, इमिडाक्लोप्रिड है, एसीटा है, कर्टाप हाइड्रोक्लोराइड है, पचास परसेंट डब्ल्यू जी फार्म में जो आता है वो है। आप मार्शल का इस्तेमाल कर सकते हैं इस पर, आप मोर्टार का इस्तेमाल कर सकते हैं इस पर। तो इस प्रकार की जो दवाइयाँ हैं वो उनका इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि फिपलियों को, यानी कि आपको फिपली को कंट्रोल करना है एक, दूसरा एक को कंट्रोल करना है, तीसरा जो लार्वा है उनको कंट्रोल करना है। तो लार्वा के लिए आप जो है प्रोफेनो का इस्तेमाल कर सकते हैं। कर्टाप हाइड्रोक्लोराइड जो आपका एसीटा है, एमिडा है, ये एमिडा तो आपका दोनों काम करेगा, एक तो लार्वा को भी समाप्त करेगा और आपकी जो फिपली है उनको भी कंट्रोल करेगा। आपका एक्ट्रा है तो एक्ट्रा भी आपकी फिपलियों को कंट्रोल करेगा और ये सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड भी है जो जो कि अन्य प्रकार के कीट जैसे हमारे थ्रिप्स हैं, वाइट फ्लाई है, इनको भी कंट्रोल करेगा। ऐसे भी आपको ऐसे ही आपको वाइट फ्लाई और थ्रिप्स से भी आपका नियंत्रण देगा। मार्शल भी यही करेगा। तो आपको जो इन दवाइयों का इस्तेमाल करना है और ख़ासकर विशेष ध्यान यही रखना है आपको कि आप जो है ऐसी दवाइयों का इस्तेमाल करें जो कि गंध जिनकी ज़्यादा हो। दूसरा ये कि इसको जब स्प्रे हम करना है तो वो हमें करना है शाम के समय, हो सके तो रात को यदि कर सकते हैं आप स्प्रे, तो रात को जो है तो रात में और शाम के टाइम इसलिए करना है स्प्रे दोस्तों हमें, क्योंकि जो इसकी फिपली होती है वो दिन भर नहीं रहती, या रहती भी हैं तो वो छुपी हुई होती हैं। और जब हम शाम के समय जब देखें खेत में घुसकर तो आपको जो फिपली है वैसे ही आपको दिख जाएंगी। तो आप उस समय में यदि आप करते हैं तो आपको ज़्यादा बेनिफिट। अब हम बात करें दोस्तों हमारा जो पांचवा और आखिरी पॉइंट है वो है जैविक नियंत्रण। तो जैविक नियंत्रण दोस्तों आप जो है Tuta Absoluta के लिए जो मार्केट पर आपको मिल जाएंगे फेरोमोन ट्रैप, स्टिकी ट्रैप और लाइट ट्रैप, ये तीन प्रकार के ट्रैप होते हैं, आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं आप इसको जैविक तरीके से अगर देखते हैं तो आप फेस ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, नीम ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम ऑयल का यदि आप इस्तेमाल शुरुआत से करते हैं, यानी आपको जब पौधा छोटा होता है और आप उसको हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार यदि आप स्प्रे में ले लेते हैं नीम ऑयल को, तो आप देखते हैं कि आपका जो पौधा है वो वैसे भी आपका तंदुरुस्त रहता है, सुरक्षित रहता है। ये हुई दोस्तों दोनों प्रकार के नियंत्रण। अब हम बात कर लेते हैं वीडियो के विशेष बात की।
दोस्तों मैं दो कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ आपको जिनका आप इस्तेमाल करेंगे अपनी फसल पर तो Tuta Absoluta जो हो जाएगा। तो सबसे आप जो पौधे की स्टेज है अपनी उसका ध्यान रखें। छोटी अगर फसल हो तो उसकी दवाई की मात्रा आप कम लें और आपका यदि पौधा बड़ा हो गया है तो आप उसकी दवाई जो मैं बता रहा हूँ आपको उसका आप अनुसरण कर सकते हैं। तो सबसे पहले कॉम्बिनेशन प्रोफेक्स सुपर लेंगे, आपको तीन सौ एम एल लेना पड़ेगा आपको उसको। उसके साथ में नीम ऑयल लेंगे आप तीन सौ एम एल दस हज़ार पी पी एम वाला। उसके साथ में आप लेंगे कस्टोडिया चार सौ एम एल जो कि फंगिसाइड होगा हमारा, सिस्टमेटिक वे और कॉन्टैक्ट भी। जिसके बाद हम लेंगे साथ में इसमें दोस्तों बावन चौंतीस। बावन चौंतीस इसलिए लेंगे क्योंकि अभी आपकी जो फसल है वो लगभग मेरे हिसाब से फ्लावर स्टेज पर होगी। तो फ्लावर स्टेज पर यदि आपकी है और नहीं भी है तो उसमें कोई नुकसान वाली बात नहीं है। आप बावन चौंतीस का स्प्रे कभी भी किसी भी स्टेज पर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो उसको लेना आपको पाँच सौ ग्राम। तो चलिए अब दूसरा कॉम्बिनेशन की हम बात कर लेते हैं। तो दूसरे कॉम्बिनेशन आप लांसर गोल्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि चार सौ ग्राम पर एकड़ के हिसाब से रहेगा, यानी कि दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से। वहीं इसके साथ में यदि आप गंध वाला आपको फ़िश ऑयल मिल जाता है तो फ़िश ऑयल आप जो है अमीनो एसिड का भी काम करता है ये, तो इसमें आप ले सकते हैं दो एम एल पर लीटर के हिसाब से, यानी कि चार सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से। उसके साथ में जो है आप एक फंगीसाइड लेंगे तो फंगीसाइड में आप फोलियोगोड का इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई अन्य फंगीसाइड का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो फोलियोगोड का जो मात्रा रहेगी वो चार सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से, यानी कि दो एम एल पर लीटर के हिसाब से। और उसके साथ आप फिर बावन चौंतीस लेंगे पाँच सौ ग्राम। तो आज की जानकारी आपको कैसी लगी, ये कॉम्बिनेशन जो मैंने बताया वो कैसे लगे, प्लीज़ कमेंट करके बताएं। और यदि आपका कोई सवाल हो तो कमेंट करें, मैं उस सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। वैसे तो मैंने आज तक जितने भी मेरे को कमेंट आए हैं मैं सारे कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करता हूं। तो यदि आपका कोई सवाल है तो उसको ज़रूर लिखें कमेंट के माध्यम से, और यदि आपको चैनल पर कोई सुझाव देना है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स पर लिख सकते हैं, ताकि हम अगले वीडियो जब भी बनाएं तो उसमें आपको असुविधा ना हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।